सदगुरु, आपने ज़िक्र किया है कि आप एक समय में चौदह अलग अलग चीज़ें एक साथ कर सकते हैं। तो हम सब ये जानने के लिए बहुत उत्सुक हैं कि हम अपने शरीर और दिमाग दोनों के मामले में ऐसी क्षमता कैसे पा सकते हैं।
ओह, जिसने भी कहा, मैंने तो कभी ऐसा नहीं कहा। खैर, क्या आपके पास लिवर है?
हाँ है।
काम करता है?
हाँ।
क्या आप जानते हैं कि इस समय वो कितने स्तरों पर काम कर रहा है? आपका लिवर जो कर रहा है, वो उससे कहीं अधिक जटिल है जो आपका दिमाग कर रहा है। क्या आप जानते हैं? बिना दिमाग वाला लिवर अगर इतनी सारी चीज़ें कर सकता है तो दिमाग वाला प्रणीत कितनी चीज़ें कर सकता है? नहीं, मैं बात कर रहा था काम के बारे में नहीं।
Yes, activity is also possible.
हाँ, काम भी संभव है। आपको यह समझना होगा, एक गोल ग्रह पर जो इस समय घूम रहा है। हेलो, क्या आप एक गोल ग्रह पर हैं? घूम रहा है? ज़्यादातर लोग ये नहीं समझते जब तक कि वो किसी चीज़ के नशे में धुत नहीं होते या फिर उन्हें कोई बीमारी ना हो जाए। फिर अचानक आप पाते हैं कि धरती गोल है। क्या आपको पता है एक इंसान के लिए कितना जटिल काम है एक खास लैटिट्यूड पर एक गोल धरती पर चलना जो कि घूम रही है और उसकी चुंबकीय शक्ति हर समय आप पर असर डाल रही है। ये एक बहुत ही जटिल प्रक्रिया है। आप किसी बच्चे से पूछिए जो मान लीजिए एक साल का है, वो जानता है कि ये काम कितना जटिल है। आपने देखा है? मगर जैसे ही आप चलना सीख लेते हैं, आपको लगता है कि ये कुछ भी नहीं है। आप चल चल कर परेशान हैं, आप कार चलाना चाहते हैं, मोटरसाइकिल चलाना चाहते हैं, मगर चलना बहुत जटिल प्रक्रिया है। चौदह नहीं, हज़ारों अलग अलग काम आपके घुटने, आपका दिमाग, आपके शरीर के द्रव हर समय करते रहते हैं। अगर आप इन चीज़ों को जागरूकता के साथ कर सकें तो आप हज़ारों चीज़ें करेंगे। आप वैसे भी कर रहे हैं, लेकिन अगर आप इसे जागरूकता के साथ चला सकें तो आप एक साथ हज़ारों चीज़ें कर सकेंगे।
So I was only talking about
तो मैं बस दिमाग के अलग अलग चैनलों की बात कर रहा था, जिसे वास्तव में आपको चलाना नहीं पड़ता, आपको बस शुरू करके छोड़ देना है, वो अपने आप चलता रहेगा। पड़ोस की लड़की के बारे में सोचने के लिए क्या आपको हर बार शुरुआत करनी पड़ती है? नहीं, एक बार आपने उसे देखा और वो खुद ब खुद चलता रहता है, क्योंकि आप उसकी ओर आकर्षित हैं। अगर आप एक ही समय दस अलग अलग चीज़ों की ओर आकर्षित हैं तो दिमाग दस अलग अलग चैनल बनाकर उन्हें चालू रखने के काबिल है।
गणित की एक जटिल समस्या, कोई संवेदना, संगीत, राग, ये, वो, सौ चीज़ें एक ही समय पर, क्योंकि इंसानी दिमाग इतना ही जटिल है। इस जटिलता का इस्तेमाल आप खुद को पागल बनाने के लिए कर सकते हैं, बेलगाम विचारों और भावनाओं से, या अगर आप उसका फ़ायदा उठाएँ तो ये ऐसी चीज़ें कर सकता है जिसकी किसी ने कल्पना भी नहीं की होगी। ये चीज़ें कर सकता है। एक चमत्कारी तरीके से आप असाधारण चीज़ें कर सकते हैं अगर ज़रूरी ट्रेनिंग दी जाए। अगर वहाँ कोई चल रहा है, आप सिर्फ़ उनके चलने के तरीके को देखकर बता सकते हैं कि वो शारीरिक रूप से फिट है या नहीं। आया ना? शरीर पर काम किया गया है, ये आप देख सकते हैं, सिर्फ़ चलने के तरीके से। इसी तरह, मन पर काम किया गया है या नहीं, आपकी ऊर्जा पर काम किया गया है या नहीं, ये भी साफ़ दिखता है। शायद ज़्यादातर लोग इसे देख ना पाएँ, लेकिन अगर आप ध्यान दें तो आप देख सकते हैं। फ़िलहाल, ज़्यादातर इंसानों के साथ समस्या ये है कि हमने आपको एक सुपर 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 कंप्यूटर दिया है।
The most sophisticated machine on this planet is
इस धरती पर सबसे जटिल मशीन ये मानव तंत्र है। मैं आपसे पूछ रहा हूँ, क्या आपने यूजर्स मैनुअल पढ़ा है? हेलो? नहीं। आप कब पढ़ेंगे? आखिरी दिन? जब मैं ये मूर्खतापूर्ण चीज़ देखता हूँ, लोग मरते समय गीता पढ़ते हैं, मैं कहता हूँ, आप आखिरी दिन यूजर्स मैनुअल पढ़ रहे हैं, क्या फ़ायदा?
the point
अगर आप कोई फ़ोन खरीदते हैं तो आपको पहले तीन दिन में यूजर्स मैनुअल पढ़ना चाहिए या तीन साल बाद, जब आप उस फ़ोन से छुटकारा पाना चाहते हो? हम्म? आपको उसे पहले तीन दिन के अंदर पढ़ लेना चाहिए। तो मैं आपको कोई ग्रंथ पढ़ने के लिए नहीं कह रहा हूँ। ये एक जीवित ग्रंथ है। क्या आपको सक्षम नहीं होना चाहिए इस ग्रंथ को पढ़ने में, ये समझने में कि इसकी प्रकृति क्या है, इसकी पूर्ण क्षमता क्या है और उसे खोजने में? क्योंकि ये जीवन इसके या उसके बारे में नहीं है। ये जीवन इसके बारे में है। इसका कोई विकल्प नहीं है। बस इतना है कि आप इस जीवन को किसी और चीज़ का दास बना सकते हैं और सोच सकते हैं कि ये उसके बारे में है, मगर असल में ये इसी के बारे में है। क्या आप इससे सहमत हैं? अभी आपको लगता है कि आपका जीवन शिक्षा के बारे में है। नहीं, आपका जीवन इसके बारे में है। आप इसे शिक्षित करना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि ये अच्छा जीवन जिए। आप चाहते हैं कि ये प्यार का अनुभव करे। आप चाहते हैं कि ये खुशी का अनुभव करे। आप चाहते हैं कि ये सारी चीज़ें करे।
Do all this. All the other things are only
बाकी सभी चीज़ें सिर्फ़ सहायक हैं। ये असली चीज़ है, है ना? तो अगर ये असली चीज़ है तो क्या इस पर थोड़ा ध्यान देना चाहिए? थोड़ा ध्यान देने का अर्थ ये नहीं है कि आप शीशे के आगे खड़े होकर लगातार अपनी त्वचा पर ध्यान देते रहें। क्या आपको हर उस आयाम पर ध्यान नहीं देना चाहिए जिससे ये इंसान बना है? कौन सी चीज़ इस जीवन को चलाती है और कैसे? अगर आप समझ लें कि कौन सी चीज़ इसे चलाती है तो आप इसे ज़बरदस्त रफ्तार पर दौड़ा सकते हैं। अगर आप इसे ज़बरदस्त रफ्तार पर दौड़ा सकें तो चौदह चीज़ें क्यों, आप और भी ज़्यादा कर सकते हैं।